The Kingdom of Ruins, episode number 11 के शुरुवात में हमें दिखा जाता है कि सिरो सागी के द्वारा कंट्रोल किया गया जो हाथ था, वो डोरोका के आखों के अंदर अपना थम को इंसर्ट कर दिया था, डोरोका दर्द के मारे एक्टम चीक ती है, उसके आखों से एक्टम खून निकलता है, और उस कुछ नहीं कर पाया था, ये सब देखने के बाद वो बहुत जोर से चिलाता है, वो कहता है कि प्लीज ये सब बंद करो, और अपना फुल पोटेंशल का यूज करता है, और इसी के बाद वो एकदम से अपना आपको छुराता है, और एकदम भागता है डोरोका को बचाने क लिए, और तभी डोरोका कहती है कि, एरोनिस मुझे कुछ नहीं दिख रहा है, एरोनिस एकदम फ्रीक आउट हो जाता है, क्योंकि डोरोका के आँखों से बहुत ही जादा ब्लेडिंग हो रहा था, और कैसी भी करके उसे इस ब्लेडिंग को रोकना ही था, लेकिन उसी कहता है कि, तो एरोनिस क्या तुम कुछ करने नहीं वाले, और ये तरफ एरोनिस कहता है कि, तुम जल्दी से उस चीजग को रिटन कर दो, और डोरोका को ठीक कर दो, लेकिन तभी जो सीरो सागी था वो और ज़्यादा है, और जो डोरोका का आईबाल्स था, उनको अपने ह अर इस बार वो फिर से अपना हाथों से Aronis को उपर अटाक करता है लेकिन तभी Aronis अपने Quill से Reverse Magic का यूज करता है और जितने भी हाथ Aronis को उपर अटाक करने को आ रहे थे वो सब Reverse होके Serosai के उपर अटाक करता है लेकिन तभी Serosai की अपने एक हाथ के मदद से उपर हैंक करने लगता है और वहाथ जितने भी हाथ ते वो सब एक साथ ही क्लैश करके धमागा करते है लेकिन जैसे ही वहाथ धुआ हटता है Serosai की देखता है कि Aronis कही पर भी नहीं था और तभी हमें दिखा जाता है Aronis दोरोका को लेकि एक सेफ जगबे पहुँच चुका था लेकिन अभी भी दोरोका के आँखों से काफी जादा bleeding हो रहा था इसलिए उसको रोकने के लिए Aronis एक बहुत ही dangerous move यूज़ करता है और वो है कि वो उसी हाथ का जो fire था उसके मदद से वो दोरोका के आँख को एकदम से frost कर देता है जिसमें दोरोका को बहुता दर्द तो होता है लेकिन उसका आँख से bleeding होना रोक जाता है और ये सब देखने के बाद ही जो दोरोका थी वो कहती कि ये सब क्यों हो रहा है Aronis मुझे तो एक normal life जीना था मुझे तुम्हारे साथ school जाना था एक बिलकुल normal life जीना था लेकिन फिर भी ये सब क्यों हो रहा है और ये सब सुनने के बाद Aronis काफ़ी जाते emotional होता है वो even Chloe के बारे में भी सोचता है क्योंग Chloe भी यही same चीज़ कहां करती थी लेकिन बस अब वो और सहन नहीं कर सकता था उसे किसी भी हालत में बदला चाहिए ही था और उसे तरफ सिरो सागी एक building के टॉप से Aronis को ही ढून ले जा रहा था लेकिन तब ही एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है और जैसी वो पीछे गूमता है वो देखता है कि Aronis और डोरो का दुनुई एक giant के हाथ कूपर था और ये वही giant है जिसने की Radia Empire को तबा कर दिया था और तब ही headquarters से चार मीं बताती है कि सिरो सागी आप ध्यान से रहना क्योंकि ये बहुत ही ज़दा destructive है लेकिन जो सिरो सागी है वो तो बहुत ज़दा excited हो जाता है इसको देखने के बाद और उसी तरफ Aronis कहता है कि तुम जलिस अपने queen को यहाँ पे भेजो मैं तुम्हारे queen के साथ भी यही हाल करना चाता हूँ और ये सुनते ही सिरो सागी को बहुत ज़दा गुसा आ जाता है और वो फिरस अपना हाथ से continuously अटाक करन लगता है और ये देखते ही Aronis भी एकदम आगे बढ़ता है दोरुका को उसी जाइन का हाथ में रखके और उसी तरफ हमें दिखा जाता है कि जितनी बागी के हाथ थे वो सब उसी जाइन को continuously अटाक किये जा रहे था जिसके वैसे उस जाइन का हालत बहुत जादा खराब हो गया था और वो दोरुका को बचाने के लिए दोनों हाथ से दोरुका को कवर कर लेता है और जैसी वो नीचे गिर के पूरी तरह से तबाह हो जाता है डोरुका उसके हाथ के बीच में ही सेफ रहती है और सितरफ हवा में हमें दिखा जाता है एरोनीस और सिरोसागी एरोनीस को एक कस्के लात मारता है और एरोनीस एक नीचे जाके गरता है सिरोसागी बहुत ही आसानी के साथ Aronis के हर एक spell को होने के पहले उसको मार दे रहा था Aronis फिर से एक magical spell को cast करने जाता है लेकिन सिरो सागि उसके पहले उसको मारता है और फिर कहता है कि बच्चे अब तक तो तुम्हें ये पता चल गया होगा कि तुम्हारे जब magical power है उसका main weakness है कि वो बहुत जाता slow है और यही चीज तुम्हारे मौत कारण भी बनने वाला है और फिर हमें दिखा जाता है सिरो सागि अपने जितना भी हाथ था उन सब को एक साथ collect करके एक giant हाथ बनाता है और कहता है कि बस अब तुम मरो और अगले ही scene में हमें दिखा जाता है जो डोरो का थी वो देख तो नहीं पा रहे थी लेकिन फिर भी वो Ironis को ढूनने के लिए निकल परती है वो कुछ भी समझ नहीं पा रहे थी लेकिन फिर भी कहती है कि Ironis तुम कहाँ पे हो और तभी जो डोरोका थी उसको रिलाइस हो जाते है कि ये जो चीज है ये जो आवाज है ये असल में एरोनिस का नहीं बलकि सीरो सागी का है और तभी एरोनिस धीरी से कहता है कि भाग जाओ डोरोका तुम्हाँ से भाग जाओ और तभी इस सीरो सागी एकदम से एरोनिस को ए प्रिक आउट हो जाती है लेकिन तभी सिरो सागी एकदम से डोरका को एक दिवार के साथ सटा देता है और उसके कपरा को एकदम भार देता है और फिर उसके पेट में बहुत ही जोर से मुका मारता है जिसके वैसे डोरका एकदम से नीचे गर जाती है और तभी जो वहाँ पे queen से मिला है वो queen का love slave बन चुका है और queen का happiness अभी उसके लिए matter करता है और फिर वो डोरोका से कहता है कि डोरोका तो अभी तुम्हारा मरने का फक्त हो चुका है क्योंकि एक world में ऐसे दो identical witches नहीं रह सकते और उपर से यह जो multiverse चीज है यह भी मेरे को बहुत ज़्यादा जोकी लगता है और फिर वो ironies का दरफ आगे बढ़ता है लेकिन तभी डोरोका उसके पैर को पकड़ लेती है और कहती है कि mankind का enemy witches है है ना तो आप please ironies को मारना बंद करो हाँ मुझे पता है कि उसने बहुत कुछ किया है लेकिन उसके पीछे उसका एक specific reason था लेकिन ironies को मार के कोई फायता नहीं होगा उससे बहतर कि आप मेरे को ही मार दो revenge लेना इस situation में ही एक मातर solution है और अगले ही scene में हमें दिखा जाता है सिरो सागी एक करस के लात मारता है डोरोका के सर पे सीरो सागी कहता है सिरो सागी कहता है कि मुझे नहीं पता तुम्में ये सब क्या कह रहे हो लेकिन मुझे ironies का सर ही चाइए और सितरफ डोरोका ये सब सुनके बहुत ज़ादा गुसा हो जाती है लेकिन तब है ironies कहता है कि दोरोका तुम प्लीज मेरे लिए एक last help करो तुम अपना love magic मेरे उपर use करो जब तकि तुम मेरे body को move करा सकते हो मुझे कोई फरक नहीं परता अगर मैं तुम्हारा puppet भी बन जाओ तो प्लीज दोरोका प्लीज तुम अपना magic मेरे उपर use करो और ये सब सुनके सीरो सागी बन लगता है और तभी डोरोका कहती है कि तो finally, finally मुझे इस situation का अंदर अपना magic यूज करना ही होगा और फिर वो Chloe से माफी मांगती है और एकदम से अपना resist magic का यूज करती है और अगली ही moment जो वहाँ पर एरोनिस उसको पर एक बहुत ही powerful magical ray आके गुड़ता है और उसका प गरता है एरोनिस फिर से खरा होता है और उसे तरफ डोरोका अपने बच्पन के बारे में सोचती है कि कैसे बच्पन से ही कोई वी witch उसका यही जो power है इसको useful नहीं मानती थी इवन लूना मीलिया बेबी सब लोग उसको यही कहती थी कि तुम एक useless witch हो तुम्हारे वैसे ही य मुझा भी पता चल रहा है कि तुम अपने पूरा life इतना pure cancer है पाई हो तुम हर एक चीज़ के बार में कुछ जादा ही care करते हो बट don't worry इस case में तुम मेरे को जैसा मन वैसा control कर सकते हो जादा चिंता मत करना मैं असली में तुम्हारे प्यार में नहीं गिरने वाला हूँ औ फाइनले डोरो का अपना magic spell कास्ट करता है Aronis को पर और Aronis का जिट भी घाव था हरे घाव एकदम से भर जाता है Aronis पूरी तरीके से heal हो जाता है और Aronis को इस magic way से infinite magical power gain हो जाता है और यह देखने के बाद चो सिरो सागी था वो भी बहुत जा डर जाता है और कहते कि पर सिरो सागी एक दम होसे भागनी कोशिश करता है लेकिन Aronis अपने quill के मदद से सिरो सागी के chest को एक दम scratch कर देता है और कहता है कि आपका wish मेरे लिए आदेश है मेरा princess और इसी के साथ ही episode खताम होता है तो guys अगला episode बहुत ही crazy होने वाला है तो मिलते अगला episode में till then bye bye stay safe झाला ही WordPress और इसी कि अवालाफ मेरे दो रागनी कोशिश कर देवाचेव तो अत्क करते है और कहता है कर दो कियां अगला Hebelween कोशोंपने खरते हैं वीतों हе अगलाज है वीत।